हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट के फील्ड में बहुत सारे NDT के मेथड यूज होते हैं। जो मेथड जो है उसके कई सारे टाइप्स है, जैसे कि LPT, liquid penetrant testing, magnetic particle testing, ultrasonic testing, radiography testing. उसके अलावा visual testing, eddy current testing, ये सब भी हम ज़्यादातर इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं। तो अभी सभी जो मेथड है उसके कुछ एडवांटेज रहते हैं और कुछ लिमिटेशन रहते हैं। मतलब कि सभी मेथड है वो सभी इंडिकेशन ढूंढने के लिए आप यूज़ नहीं कर सकते हो, और मटेरियल के ऊपर भी डिपेंड रहता है कि कुछ मटेरियल में कुछ मेथड है वही आप यूज़ कर पाते हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको liquid penetrant testing जो मेथड हमारा है उसके एडवांटेज और उसकी लिमिटेशन के बारे में बताने वाला हूँ। तो इससे पहले मैंने ऑलरेडी ये मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्टिंग और अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग के एडवांटेज और लिमिटेशन के वीडियो बनाए हुए हैं, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। ये एडवांटेज और लिमिटेशन जो है वो हर मेथड का आपको पता होना चाहिए। जब भी आप कोई भी NDT के इंटरव्यू के लिए जाते हो तो वो टाइम पे जो भी मेथड का आप इंटरव्यू देते हो तो वो मेथड के एडवांटेज लिमिटेशन आपको पूछे जाते हैं, तो वो आपको तभी पता होने चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम एलपीटी के एडवांटेज लिमिटेशन देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो भी अपने दोस्त और कलीग लोगों को शेयर करिए। तो सबसे पहले हम liquid penetrant testing जो है उसके एडवांटेज देख लेते हैं। तो LPT works on complicated geometric shapes, बराबर, ये इसका सबसे पहला एडवांटेज है। तो कॉम्प्लिकेटेड जियोमेट्रिक शेप्स है तो उसमें आप एलपीटी आराम से कर पाते हो। एलपीआई मटेरियल्स आर कॉम्पैक्ट, बराबर, तो ये मटेरियल जो है वो कॉम्पैक्ट मटेरियल रहते हैं, मतलब कि आप कहीं भी इसको यूज कर सकते हो और इसकी कंपेबिलिटी भी बहुत अच्छी रहती है। It has very high sensitivity, small discontinuities can be detected. तो इसका सेंसिटिविटी जो है मेथड का वो बहुत अच्छा रहता है और छोटे से छोटा इंडिकेशन है, डिसकंटिन्यूटी है तो आपको मिल जाएगा और सरफेस के ऊपर का इंडिकेशन ही आपको इसमें मिलेगा। Generally part geometry does not affect test, बराबर। तो जनरली आप देखने बैठे तो पार्ट का कोई भी जियोमेट्री हो, मतलब कि पार्ट है उसका शेप कैसा है उसका इसके ऊपर मतलब मेथड के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है।
Works on all material such as works on non metallics, metallic, non magnetic, magnetic, non conductive and conductive materials, बराबर। तो ये सभी तरह के ये मटेरियल है उसमें आप एलपीटी कर सकते हैं। आपको पता होगा कि ये नॉन मैग्नेटिक मटेरियल है उसमें आप एमपीटी नहीं कर पाते हो, जबकि एलपीटी जो है वो आपका सभी तरह के मटेरियल में आप कर पाते हो। उसके अलावा inspection with this method is of low cost, material and associated equipment are relatively inexpensive, बराबर। तो ये इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। कोई भी कंपनी में आप जाओगे तो वो लोग कॉस्टिंग के बारे में सबसे पहले सोचते हैं। तो ये हमारा मेथड जो है वो लो कॉस्ट मेथड है, तो इसके इक्विपमेंट वगैरह है वो भी इनएक्सपेंसिव है, मतलब कि इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा आपका। तो ये स्पेशली आप सॉल्वेंट रिमूवेबल जो मेथड यूज़ करते हो उसके लिए है। तो सॉल्वेंट रिमूवेबल मेथड है उसमें आपको पता होगा कि तीन आपका मटेरियल यूज होगा, मतलब क्लीनर, पेनिट्रेंट, डेवलपर आपको यूज करना है। तो ये काफ़ी लो कॉस्ट मेथड इसमें बोला जाएगा। तो इसमें सॉल्वेंट रिमूवेबल के अलावा आपका post emulsified water washable technique भी आता है, तो उसमें थोड़ा एक्सपेंसेस आपका बढ़ जाएगा। तो ये तीनों मेथड जो है वो कैसे काम करते हैं इसका भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। ये तीनों मेथड, इसका एडवांटेज डिसएडवांटेज वगैरह सब मैंने उसमें बताया है। वीडियो जो है आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। उसके बाद एडवांटेज ये है, indication are produced directly on the surface of the part and constitute a visual presentation of the flaw, बराबर। फ्लो मतलब कि आपका डिसकंटिन्यूटी। तो आपका जो इंडिकेशन जो प्रोड्यूस होता है वो डायरेक्टली आपका सरफेस के ऊपर ही आपको इंडिकेशन मिल जाएगा, बराबर। मतलब कि विजुअली आप आराम से इंडिकेशन है वो देख सकते हैं। जबकि यूटी वगैरह सब मेथड आप करते हो तो आपको पता होगा कि उसमें जो स्क्रीन है उसके ऊपर आपको इको दिखेगा, तो वो जो इको है उसको आपको बाद में इंटरप्रिटेशन वगैरह सब करके फाइनल जो इंडिकेशन है वो इवेल्युएशन करना रहता है। पर पीटी का ये एडवांटेज है कि एलपीटी में आप जो भी इंडिकेशन आपको मिलता है वो डायरेक्टली सरफेस के ऊपर ही उसका प्रेजेंटेशन आपको मिल जाएगा। उसके बाद अभी ये मेथड के लिमिटेशन देख लेते हैं। एलपीटी जो है वो उसका लिमिटेशन क्या क्या रहता है, मेथड में आप क्या क्या नहीं कर सकते। तो ये तो पहला extensive time taking pre cleaning critical, बराबर। मतलब कि पहला ये एक्सटेंसिव मटीरियल एक्सटेंसिव प्रोसेस है, टाइम टेकिंग प्रोसेस है, इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। उसके अलावा प्री क्लीनिंग है वो क्रिटिकल है, बराबर। मतलब प्री क्लीनिंग आपने बराबर अच्छे से नहीं किया है तो वो टाइम पे आपको प्रोसेस जो पूरा है उसमें सेंसिटिविटी नहीं मिलेगा, मतलब इंडिकेशन मिस होने का चांस भी है। टाइम टेकिंग मतलब कि इसमें जो टाइम अगर अलग अलग आपको देना पड़ता है, आपको पता होगा इसमें ड्वेल टाइम, डेवलपमेंट टाइम वगैरह सब देना पड़ता है, तो ये इसका लिमिटेशन है। Surface contaminant can mask defects, बराबर। तो सरफेस के ऊपर कोई कंटामिनेंट है जो आपने प्री क्लीनिंग में अच्छे से रिमूव नहीं किया है तो वो डिफेक्ट है उसको मास्क कर सकता है, मतलब कि ऊपर वो ढक जाएगा और बाद में आप जब भी पेनिट्रेंट लगाओगे तो वो कैपिलरी एक्शन से अंदर नहीं जाएगा। उसके अलावा sensitive to surface breaking defects only, तो सरफेस ब्रेकिंग वाला इंडिकेशन है बराबर, वही आपको इसमें मिलेगा। Open to the surface indication के लिए ही आपका ये मेथड है। Careful cleaning of part is vital, otherwise indication could be obscured, बराबर। तो क्लीनिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर क्लीनिंग आपने अच्छे से नहीं किया है तो इंडिकेशन है वो ऑब्सक्यूर्ड मतलब कि नहीं मिलेगा आपको। Works on the relatively non porous surface material only, तो non porous non porous surface है उसके लिए ही एलपीटी है वो अच्छा मेथड है, बराबर। तो ज़्यादा पोरस मटेरियल है जैसे कि कास्टिंग का सरफेस या फोर्जिंग वाला कोई पार्ट है तो उसमें आप एलपीटी नहीं कर पाओगे। उसके अलावा metal smearing from machining, grinding and grit और vapour blasting must be remove, बराबर। तो आप एलपीटी करते हो तो उससे पहले अगर आप मशीनिंग वगैरह सब आपको करना है, बराबर, तो उससे पहले आप एलपीटी कर लो। अगर आप मशीनिंग, ग्राइंडिंग वगैरह सब करते हो और उसके बाद में पीटी करते हो तो क्या होगा कि आपका जो इंडिकेशन है वो स्मियरिंग हो जाएगा, बराबर, मतलब कि वो ढक जाएगा ऊपर से और आपको इंडिकेशन वो नहीं मिलेगा। तो ब्लास्टिंग अगर आपको करना है या मशीनिंग करना है, ग्राइंडिंग करना है जो आपका, तो उससे पहले आप पीटी कंप्लीट करना है, उसके बाद ही आप बाद में ये सब मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कर सकते हो। उसके अलावा नो डेप्थ साइजिंग, बराबर, तो इसमें इंडिकेशन का डेप्थ वगैरह सब आपको नहीं मिलेगा, तो ये भी इसका डिसएडवांटेज है। डेप्थ के लिए आपको अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग में जाना पड़ेगा। It is necessary to perform and control multiple processes operation, बराबर। तो इसमें एक सिंपल स्टेप नहीं है, इसमें अलग अलग स्टेप रहते हैं, मतलब मल्टीपल प्रोसेस ऑपरेशन है, बराबर। जैसे कि पहले क्लीन करना, बाद में पेनिट्रेंट अप्लाई करना, ड्वेल टाइम देना, डेवलपर अप्लाई करना, बराबर। तो ऐसे अलग अलग स्टेप रहते हैं।
तो ये परफॉर्म करने पड़ते हैं, ये भी इसका डिसएडवांटेज है। उसके अलावा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, post cleaning of acceptable parts और मटेरियल इज रिक्वायर्ड, बराबर। तो ये आपका टाइम टेकिंग तो मैंने पहले बोला, उसके अलावा पोस्ट क्लीनिंग है वो नेसेसरी है, बराबर। अगर आपने पोस्ट क्लीनिंग नहीं किया है तो आपका जो मटेरियल मतलब डेवलपर, पेनिट्रेंट क्लीनर वगैरह सब है, उसका जो ट्रेसेस है वो पार्ट के साथ एडवर्स इफेक्ट करेगा और पार्ट में कोरोजन भी बढ़ सकता है। तो पोस्ट क्लीनिंग है वो रिक्वायर्ड है। उसके अलावा no recordable data handy for progress monitoring, बराबर। तो ये भी डिसएडवांटेज है कि इसका आप रिकॉर्ड नहीं रख सकते, मतलब इसमें रिकॉर्ड करने के लिए कोई ज़्यादा अच्छा सिस्टम नहीं है, तो इसमें प्रोग्रेस मॉनिटरिंग जो है वो इजी नहीं है। मतलब कि अगर आपने कोई क्रैक या कोई पोरोसिटी जैसा इंडिकेशन अभी आपने ढूंढा है तो उसके दो साल तीन साल बाद इन सर्विस में उसका कितना प्रोग्रेस हुआ है, बराबर, वो आप पता नहीं कर पाओगे, क्योंकि पहले आपके पास रिकॉर्ड ही नहीं होगा तो आपको पता नहीं चलेगा कि इंडिकेशन जो है उसका कितना प्रोग्रेस हुआ है, बराबर। तो ये सब liquid penetrant testing का लिमिटेशन है, बराबर। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर आप एलपीटी के इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो ये पूरा का पूरा याद रख के जाइए, तो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। और अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.